सुप्रभात बच्चों बच्चों, आज हम सुगम संस्कृतम पाठ्य पुस्तक से द्वादश पाठ पाठ बारह तरवै सत्पुरुषा उकारांत पुल्लिंग पाठ को पढ़ेंगे। तरवै सत्पुरुषा का अर्थ है सत्पुरुषा सज्जन, तरवै यानी वृक्ष, सज्जन वृक्ष। इसमें हम तरु शब्द के उकारांत पुल्लिंग शब्द रूप को भी जानेंगे। बच्चों, वृक्ष हमें बहुत कुछ देते हैं, इसीलिए वे सज्जन पुरुष की तरह परोपकारी होते हैं। जिस तरह से सज्जन पुरुष दूसरों की भलाई के लिए कार्य करते हैं, उसी तरह से वृक्ष भी दूसरों की भलाई के लिए है। बच्चों, वृक्षों से ही इस धरती पर जीवन है, अतः वृक्षों का हमारे जीवन में बहुत अधिक महत्व है। इस पाठ में हम वृक्षों से मिलने वाले लाभ के बारे में पढ़ेंगे। तरवै अस्माकम अमूल्य कोशः। तरवै वृक्ष अस्माकम हमारे अमूल्य कोश है यानी अमूल्य खजाने हैं। वृक्ष हमारे अमूल्य खजाने हैं। वयम तरुण आरोपयामः च रक्षा में। वयम हम वृक्षों को, हम वयम हम तरुण यानी वृक्षों को आरोपयामः यानी लगाते हैं और च यानी और रक्षा में यानी रक्षा करते हैं। हम वृक्षों को लगाते हैं और उनकी रक्षा करते हैं। तरुवि धरायाम जीवनम अस्ति। तरुवि वृक्षों से ही धरायाम यानी पृथ्वी पर जीवनम यानी जीवन अस्ति यानी है। वृक्षों से ही धरती पर जीवन है। तरुवि वयम जीवामः। तरुवि की वृक्ष भी हम सब की तरह जीते हैं। तरुवि वयम जीवामः, तरुवि यानी वृक्ष भी वयम यानी हम सब की तरह जीवामः यानी जीते हैं। वृक्ष भी हम सब की तरह जीते हैं। तरुभ्य फलम पत्रम छायाम काष्ठम शुद्ध वायुम च सर्वम विंदामय। तरुभ्य तरुभ्य यानी वृक्षों से फल, फलम यानी फल, पत्रम यानी पत्ते, छायाम यानी छाया, काष्ठम यानी लकड़ी, च यानी और शुद्ध वायु यानी शुद्ध वायु, सर्वम बिंदामय यानी सभी पाते हैं कि वृक्षों से फल, पत्ते, छाया, लकड़ी और शुद्ध वायु सभी पाते हैं। तरवह अस्मान रक्षन्ति। तरवह पेड़ आसमान यानी हमारी रक्षन्ति यानी रक्षा करते हैं, पेड़ हमारी रक्षा करते हैं। अतः तरुणाम रक्षणम अस्माकं कर्तव्यम अस्ति। अतः इसलिए तरुणाम यानी वृक्षों की रक्षणम रक्षा करना अस्माकम यानी हमारा कर्तव्यम यानी कर्तव्य अस्ति यानी है। इसलिए वृक्षों की रक्षा करना हमारा कर्तव्य है।
तरुणाम जीवनम परोपकाराय अस्ति। तरुणाम यानी वृक्षों का जीवन परोपकाराय अस्ति यानी दूसरों की भलाई के लिए है। तरुषा विविधा जीवा वसंती। तरुषु यानी वृक्षों पर विविधा विभिन्न प्रकार के जीवा यानी जीव जंतु वसंती यानी रहते हैं। वृक्षों पर विभिन्न प्रकार के जीव जंतु रहते हैं। यथा यानी जैसे मूले सर्पाः पिपीलिकाः च शिखरे वानरा शाखासु खगाः पत्रेषु कीटाः पुष्पेषु च भ्रमरा वसन्ति। यथा यानी जैसे मूले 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 यानी जड़ों में सर्पाः पीपलिका, सांप और चींटियाँ, शिखरे वानरा और शिखरे यानी चोटी पर बंदर, शाखासु खगा खगा टहनियों पर पक्षी, पत्रेसु कीटाः पत्तों पर कीड़े, पुष्पेषु च भ्रमरा बसंती च यानी और पुष्पेषु यानी फूलों पर भ्रमरा यानी भौरे बसंती यानी रहते हैं। कि तरुसु विविधा जीवा बसंती कि वृक्षों पर विभिन्न प्रकार के जीव जंतु रहते हैं, जैसे जड़ों में सांप और चींटियाँ, चोटी पर बंदर, टहनियों पर पक्षी, पत्तों पर कीड़े और फूलों पर भौरे रहते हैं। हे तरवै यूयम धन्या स्तः यूयम सत्पुरुषाः स्तः। हे तरवै यानी हे वृक्ष, यूयम धन्या स्तः, यूयम यानी तुम सब, धन्य यानी महान, स्तः यानी हो, तुम सब महान हो। यूयम सत्पुरुषाः स्तः, यूयम यानी तुम सब, यू सत्पुरुषा यानी सज्जन, सज्जन हो। यूयम सत्पुरुषाः स्तः यानी तुम सज्जन हो। इदम अपि ज्ञायताम, हमें यह भी जानना चाहिए कि छाया अननश्य कुर्वन्ति तिष्ठन्ति स्वम आतपे फला अन्यपि परार्थाय वृक्षाय सत्पुरुषा एव। कि वृक्षा छाया अननश्य कुर्वन्ति, कि जो वृक्ष है वह अननश्य यानी दूसरे को छाया कुर्वन्ति यानी देते हैं। जो वृक्ष है दूसरे को छाया देते हैं या करते हैं। तिष्ठन्ति स्वम आतपे, स्वम आतपे यानी स्वयं धूप में, आतपे यानी धूप में, तिष्ठन्ति यानी खड़े रहते हैं, स्वयं धूप में खड़े रहते हैं। फलानी अपि परार्थाय संति, कि फलानी अपि यानी जो वृक्षों के फल हैं वे भी, फलानी अपि यानी वृक्षों के फल भी परार्थाय यानी दूसरों की, परार्थाय यानी दूसरों के, संति यानी परोपकार के या भलाई के लिए है। जो वृक्षों के फल हैं वे भी दूसरों की भलाई के लिए हैं। वृक्षा सत्पुरुषा एव भवन्ति, वृक्षा सत्पुरुषा एव, इसलिए वृक्ष सत्पुरुषा यानी सज्जन पुरुष के समान ही है या वे परोपकारी हैं। तो बच्चों, इसलिए हमारा हम इस श्लोक में दोबारा से हम इसका अर्थ देखते हैं कि वृक्ष दूसरों को छाया देते हैं, स्वयं धूप में खड़े रहते हैं। वृक्षों की, वृक्षों के फल भी दूसरों की भलाई के लिए हैं, इसलिए वृक्ष सज्जन पुरुष के समान ही परोपकारी हैं या सज्जन पुरुष के समान हैं। तो बच्चों, इसलिए हमारा, हमारे जीवन में वृक्षों का बहुत अधिक महत्व है। वृक्षों से हम बहुत सारी चीज़ें प्राप्त करते हैं, शुद्ध वायु प्राप्त करते हैं और वृक्षों के वृक्षों की जो टहनियाँ हैं वे पक्षियों का आश्रय स्थान है। वृक्षों से हम पत्ते, फूल आदि सभी और अंगों से औषधियाँ औषधियाँ भी हम पाते हैं और जो वृक्ष हैं वह दूषित वायु को शुद्ध वायु में परिवर्तित करके हमें देते हैं। अतः हमारा वृक्षों का हमारे जीवन में बहुत अधिक महत्व है। बच्चों, इस अनुवाद को आप पढ़िए। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।